करक रासी बालों का आने बाला दिन यणी की आठ मार्च 2021 का दिन कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने बाला हूँ आठ मार्च 2021 के पंच्यांग के बारे में आज तिथी है दसमी नक्षत्र है पुर्बासाढ़ा पक्ष है कृसन पक्ष दिन है सोमवार आज के दिन सुर्य उद्य का समय है 6.49 मिनट में शुर्य अस्त का समय है 6.35 मिनट में रितु है वसंत आज का दिन काल है 11 घंट 45 मिनट 40 सेकेंड का महिना है फाल गुन आज के दिन सुभ समय सुरू होता है 12 बज के 5 मिनट पीम से 12 बज के 55 मिनट पीम तक असुभ काल सुरू होता है 12 बज के 55 मिनट पीम से 1 बज के 45 मिनट पीम तक राहु काल सुरू होता है 8 बज के 7 मिनट एम से 9 बज के 35 मिनट एम तक दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आपके आने बाले शमय का पंच्यांग मित्रों इस वेडियो के अंत में आपके आने बाले शमय का अनोखा तोट का भाग्यसाली रंग एबं भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने बाला शमय बिहतर एबं सांदार हो सके मित्रों सबसे पहले मैं आपसे बात करने बाला हूँ आपके बेपार आपके बेबसाई के बारे में दोस्तों आने बाले शमय में यदि आपके बेपार आपके बेबसाई की बात करें तो कामकाज के द्रिष्टी कौन से आपका शमय बहुत ज्यादा बिहतर एबं सांदार होगा आने बाले समय से पहले यदि आपके बेपार आपके बेबसाई में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो आने बाले समय में उस पड़ेशानी का अंत आपको करना चाहिए क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको अबश्य मिलेगा मित्रों आप में से जो भी जातक नौकडी करते हैं जौब करते हैं तो आने वाले समय में आपके नौकडी के छित्र में आपको जो भी काम दिया जाए तो उस काम को महनत, इमानदाडी एबम एकागरता के साथ आपको पूरा करना चाहिए क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके नौकडी के छित्र में आगे बढ़ने का मौका आपको अबश्य मिलेगा मित्रों आप में से जो भी जातक सामाजिक कार्ज करता हैं तो आने बाले समय में आपके सामाजिक जीवन में आपके समाजिके लोगों के द्वारा आपको पड़ेशान किया जाएगा जिसके कारण से आने बाले शमय में आपका सामाजिक जीवन बहुत जयादा खराब होगा मित्रो आने बाले समय में यदि आपके दामपत्ते जीवन की बात करें तो दामपत्ते जीवन के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत जयादा बिहतर एबम सांदार होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने बाले समय में आपके लिए अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग एबं भाग्यसाली अंक किया है दोस्तों आने बाले समय में अपने समय को बिहतर एबं सांदार बनाने के लिए आपको कुत्ते को रोटी खिलानी चाहिए यदी आप ऐसा करते हैं इस टोटके को यदी आप आजमाते हैं तो आपका आने बाला शमय बहुत जयादा बिहतर एबम सांदार होगा आने बाले शमय में आपके लिए भाग्य साली अंक है तीन यनी की थिरी आपके लिए भाग्य साली रंग है सफेद और सिलबर तो मित्रों यही था आपके आने वाले समय कारा सी फल तो आगे बठने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो के नीचे जै सनी देब कमेंट कर दें एबम इस वीडियो को आप हर जगह सेर कर दें झालब।